Hello students, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा देना ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस टाइम पे मिलते रहेंगे। आज की वीडियो में हम जो हमारा क्लोथिंग टेक्सटाइल्स का टॉपिक चल रहा है yarns and testing of fibres, उसके आगे की क्लास करेंगे। सो, शुरू करते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ फाइबर हमारा ऑलरेडी चल रहा था, उसके नेक्स्ट क्लासिफिकेशन से। तो क्लासिफिकेशन फाइबर कंटेंट के हिसाब से, सॉरी यार्न का क्लासिफिकेशन चल रहा था, तो फाइबर कंटेंट के हिसाब से यार्न्स जो हैं वो कितने होते हैं, कितने कैटेगरी में डिवाइड होते हैं। तो सबसे पहला है हमारा ब्लेंडेड यार्न, दूसरा होता है कॉम्बिनेशन यार्न। तो ब्लेंडेड यार्न कौन सा होता है? ये एक इंटीमेट मिक्सचर होता है ऑफ स्टेपल फाइबर का। डिफरेंट कॉम्पोजिशन होता है स्टेपल फाइबर में, लाइक लेंथ में, डायमीटर अलग अलग होता है, कलर अलग अलग होता है, उनको स्पन कर दिया जाता है एक दूसरे के साथ में यार्न बनाने के लिए, उसको ब्लेंडेड यार्न बोलते हैं। कॉम्बिनेशन यार्न क्या है? It has two unlike fibre, इसमें दो अनलाइक फाइबर स्ट्रैंड्स होते हैं ट्विस्टेड टुगेदर, जो एक दूसरे के साथ में ट्विस्टेड होते हैं प्लाई के रूप में। And in case of ply और नोवेल्टी यार्न, हर एक जो प्लाई है वो डिफरेंट फाइबर का ही होता है। Testing of fibre and fabrics एक नया टॉपिक शुरू करते हैं। देयर आर दो मेथड्स होते हैं, आप फाइबर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हो टेस्ट के द्वारा। एक तो नॉन टेक्निकल टेस्ट होता है जिसके अंदर आप फीलिंग टेस्ट और बर्न टेस्ट यूज़ करते हो। लाइक like आप फील करके बता सकते हैं कि ये कौन सा फाइबर है, लाइक आप बर्न करके बता सकते हैं कि ये कौन सा फाइबर है, उसकी ऐश के द्वारा, उसके स्मेल के द्वारा। और दूसरा होता है टेक्निकल टेस्ट। टेक्निकल टेस्ट में हमारे पास में आ जाता है माइक्रोस्कोप टेस्ट। एक तो आप माइक्रोस्कोप यूज़ करके देख सकते हैं कि ये कौन सा फाइबर है। एक आप केमिकल टेस्टिंग कर सकते हो, केमिकल से रिएक्शन करा के देख सकते हो कि ये कौन सा फाइबर है। सो, आगे बढ़ते हैं। टेक्निकल टेस्ट जो होते हैं फाइबर आइडेंटिफिकेशन के लिए वो लेबोरेटरीज़ में किए जाते हैं और उनके अंदर ना टेक्निकल नॉलेज और स्किल की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि नॉन टेक्निकल टेस्ट में तो आप बर्न करके पता लगा सकते हो और फील करके पता लगा सकते हो, लेकिन जो टेक्निकल टेस्ट होता है उसके अंदर हम जो है लेबोरेटरी का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि उसमें कहीं ना कहीं केमिकल रिएक्शंस हो सकती हैं एंड उसमें हम यूज़ कर सकते हैं लाइक माइक्रोस्कोप को भी यूज़ करते हैं। तो माइक्रोस्कोप को भी हम कहाँ लेबोरेटरी में यूज़ करेंगे, लैब में ही होते हैं वो। So as such they are much more reliable method हैं, ये ज़्यादा रिलायबल मेथड है टेस्टिंग के लिए एंड uh, प्रोडक्ट्स को as compare to non technical method, जो नॉन टेक्निकल टेस्ट हैं उनके अकॉर्डिंग, क्योंकि जो टेक्निकल टेस्ट हैं वो आपको एक एक्यूरेट रिजल्ट देते हैं, आपको वो प्रॉपरली बता देते हैं। अब नॉन टेक्निकल टेस्ट की बात करते हैं तो ये दो तरीके के होते हैं। एक होता है feeling test. Feeling test involve करते हैं कि आप फैब्रिक को टच कर रहे हो और फील कर रहे हो फैब्रिक को, ये जानने के लिए कि ये कौन सा फाइबर है। एग्जाम्पल वूल फैब्रिक को आप फील करोगे तो वो गर्म होगा when touched, because heat generate करता है wool, which is non conductor है हीट का, will remain in the touched area itself.
ऑन द अदर हैंड जो फैब्रिक है जो कि प्लांट फाइबर के बने होंगे like cotton, linen and even rayon that are made from the cellulose, जो कि सेलुलोज से बनते हैं वुड पल्प के या फिर कॉटन फाइबर, फील कूल, वो थोड़े ठंडे होंगे टच करोगे तो, as they are conductors of heat, क्योंकि वो कंडक्टर्स uh, हैं हीट के, हीट जनरेट होती है फिंगर के द्वारा जो कि पास होती है, मेकिंग द फैब्रिक कोल्ड, जो कि फैब्रिक को कोल्ड बना देती है, थोड़ा ठंडा कर देती है, उसकी हीट जो है वो निकल जाती है। However it requires a long experience, इसके लिए भी आपको बहुत लंबा एक्सपीरियंस चाहिए होता है अलग अलग फाइबर्स को हैंडल करने के लिए over a period of time, ऐसे स्किलफुल परसेप्शन के लिए कि कौन सा फाइबर कौन सा है। ऑल्सो ये एक डिफ़िकल्ट है कि हम एग्जामिन करें और कंपेयर करें फैब्रिक्स को जो कि अलग अलग फाइबर कंटेंट के बने हुए हैं फीलिंग टेस्ट के द्वारा, ये थोड़ा मुश्किल काम है। जो बर्न टेस्ट होता है उसमें क्या होता है, ये इन्वॉल्व करता है बर्निंग की, हम एक सैंपल ऑफ फैब्रिक को बर्न कर रहे हैं और ऑब्जर्व कर रहे हैं उसके करेक्टरिस्टिक्स को जो बर्निंग के द्वारा शो हो रहे हैं, बर्निंग के टाइम पे शो हो रहे हैं। जो बर्निंग टेस्ट है वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है as compare to feeling test, but it also has its limitation. इसकी खुद की भी लिमिटेशंस होती हैं। एग्जाम्पल जो फैब्रिक्स हैं बाय कॉन्स्टिट्यूएंट फाइबर के बने हुए हैं तो दैट आर कॉम्बिनेशन होते हैं वो दो डिफरेंट टेक्सटाइल पॉलीमर्स के, तो हम उन्हें आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हैं बर्निंग टेस्ट के द्वारा। अब फॉलोइंग चार्ट है जिससे कि आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा बर्न टेस्ट के बारे में डिफरेंट फाइबर्स के। लाइक यहाँ पे फाइबर बर्न चार्ट है, burns and charts, burns and melts. Burns and charts में है कि ऑर्डर मिलता है बर्निंग ग्रास का, कौन से फाइबर से मिलेगा बर्निंग ग्रास। लाइक आप जैसे घास को बर्न कर रहे हो उस टाइम पे जो स्मेल निकलती है ना, वैसी स्मेल इन फाइबर्स में से निकलती है जब इनको बर्न करते हैं तो। लाइक इसकी सॉफ्ट और ग्रे ऐश होती है, बहुत ही सॉफ्ट ऐश होती है इसकी, ग्रे कलर की निकलती है। एंड ये कौन से फाइबर, फाइबर या में फैब्रिक में आ जाएगा, लिनन में, जूट में, हेम्प में। अब बर्निंग पेपर की स्मेल कौन से फाइबर से निकलेगी या फैब्रिक से निकलेगी उसकी बात कर लेते हैं। तो बर्निंग पेपर मतलब जब आप पेपर को बर्न करते हो उस वक्त जो स्मेल निकलती है ना, वैसे ही फाइबर को जब बर्न करते हैं तब निकलती है। तो यहाँ पे जो सॉफ्ट ग्रे ऐश है वो तो निकलेगी कॉटन, रैमी एंड रेयॉन से, बर्निंग पेपर की स्मेल भी निकलेगी और सॉफ्ट ग्रे ऐश भी निकलेगी। बट जो सॉफ्ट ब्लैक ऐश है, सॉफ्ट भी होगी लेकिन काले रंग की राख होगी, वो निकलेगी मर्सराइज कॉटन और लिनन से, जो कि बर्निंग ऑर्डर भी होगा इसका पेपर का ही। नेक्स्ट बात करते हैं बर्न्स एंड मेल्ट्स की। मेल्ट हो जाएगा फाइबर, यहाँ पे आपको विनेगर की स्मेल भी मिलेगी, जो मीट होता है ना बर्निंग मीट, उसकी स्मेल भी मिलेगी और टर्मरिक हल्दी के जलने की बदबू भी, स्मेल भी इसमें से निकलेगी। अब ऑर्डर ऑफ विनेगर की बात करें तो हार्ड ब्लैक इरेगुलर ऐश होगी इसकी, बहुत ही हार्ड होगी, सॉफ्ट नहीं होगी, ब्लैक कलर की होगी, इरेगुलर ऐश होगी। और ये कौन से फाइबर में से निकलेगी? निकलेगी एसीटेट या ट्राई एसीटेट में से।
अब बात करें ऑर्डर ऑफ बर्निंग मीट, तो इसकी जो ऐश होगी वो भी हार्ड ब्लैक इरेगुलर ऐश होगी जो कि निकलेगी एक्रेलिक और लोन फाइबर से। ऑर्डर ऑफ टर्मरिक, हल्दी के जलने की जो स्मेल है वो निकलेगी हमारे एक्रेलिक टिफ्रॉन से एंड बेसिकली यहाँ पे ज़ेफ़रान, सॉरी टिफ्रॉन नहीं, ज़ेफ़रान फाइबर से। और यहाँ पे जो ऐश होगी वो होगी सॉफ्ट ब्लैक इरेगुलर ऐश होगी। आगे बढ़ते हैं, अब टेक्निकल टेस्ट के बारे में बात करते हैं। जो टेक्निकल टेस्ट होते हैं फाइबर आइडेंटिफिकेशन के लिए वो तो लेबोरेटरी में किए जाते हैं, वहाँ पे इक्विपमेंट्स होते हैं जो कि ये ज़्यादा रिलायबल टेस्ट होते हैं, अच्छे टेस्ट होते हैं, रियल रिजल्ट्स देते हैं as compare to the non technical test. However technical knowledge और स्किल तो हमें चाहिए ही होती है, पर्टिकुलरली जब हम केमिकल्स को हैंडल कर रहे हैं और हमें बेसिक रिक्वायरमेंट्स की आवश्यकता है टेस्ट को कंडक्ट करने के लिए। अब जैसे इसमें दो टेस्ट हैं, पहला है माइक्रोस्कोप टेस्ट। तो माइक्रोस्कोप जो टेस्ट है वो बहुत ही इफेक्टिव टेस्ट होता है नेचुरल फैब्रिक्स को टेस्ट करने के लिए। डिफ़िकल्टीज आप फेस कर सकते हो जब आप टेस्ट करते हैं सिंथेटिक फैब्रिक को, as many of them have, क्योंकि उनके अंदर ज़्यादातर सिमिलर अपीयरेंस ही होती है अगर आप माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे तो। मैनी फिनिशिंग प्रोसेसेस होते हैं लाइक मर्सराइजिंग एंड डीलस्टरिंग, जिससे कि जो फाइबर का अपीयरेंस है वो अंडर माइक्रोस्कोप चेंज हो जाता है। Apart from it dark coloured fabrics जो हैं हम उनको भी टेस्ट कर सकते हैं माइक्रोस्कोप के साथ में, as light can not pass, क्योंकि उनमें से लाइट नहीं पास होती है डार्क सब्सटेंसेस में से या डार्क कलर्ड फैब्रिक में से। For such fabrics either textile dye have to be removed, इसके लिए हमें टेक्सटाइल जो डाई होती है उसको रिमूव करना पड़ता है स्ट्रिपिंग के द्वारा या ब्लीचिंग के द्वारा। They have to be chemically, उनको फिर टेस्ट करना पड़ता है केमिकली। नेचुरल फाइबर्स जो हैं उनके अपने पेक्यूलर स्ट्रक्चर्स होते हैं, लाइक स्पॉट्स हो गए, लाइंस हो गए, दूसरे मार्क्स हो गए, जो कि उनको आइडेंटिफाई करने में मदद करते हैं, उनकी पहचान करने में वो मदद करते हैं। फॉलोइंग कुछ एग्जाम्पल्स हैं नेचुरल फाइबर्स के एंड कैसे वो लगते हैं अंडर माइक्रोस्कोप, उसकी बात करते हैं। अब जो कॉटन है वो सिंगल इलोंगेटेड सेल है, अंडर माइक्रोस्कोप ये आपको flat spirally twisted ribbon like लगती है, ट्यूब लाइक लगेगी, विद रफ ग्रैन्युलर सरफेस होगा इसका। मर्सराइज कॉटन जो है उसके अंदर स्वॉलन स्ट्रेट स्मूथ राउंड नहीं होंगे विद शाइनी सरफेस। कुछ भी स्वॉलन नहीं होगा, स्ट्रेट नहीं होगा, स्मूथ होगा एंड राउंड नहीं होगा with a shining surface. And linen जो है, linen fibre under a microscope जो है वो ऐसे लगेगी लाइक उसमें मल्टीपल साइडेड सिलेंड्रिकल फिलामेंट्स हैं फाइन पॉइंटेड एजेस के साथ में। फिलामेंट्स जो हैं वो नोड्स ऐड करेंगे एट इंटरवल्स It in fact looks like एक बैम्बू स्टिक की तरह लगेगी ये, जिसमें जॉइंट्स हैं that results into a little unevenness show करेंगे वो। वूल की बात करें तो इसका इरेगुलर रफली सिलेंड्रिकल मल्टी सेलुलर स्ट्रक्चर होता है with tapered ends under a microscope. Three basic layers दिखेंगी, एपिडर्मिस आउटर लेयर होगी, कॉर्टेक्स मिडिल लेयर होगी एंड मेड्यूला इनर लेयर होगी। जो मेड्यूला है वो आपको कोआर्स मीडियम वूल फाइबर्स में ही दिखेगा and that too under a highly powerful microscope के अंडर ही दिखेगा। सिल्क की बात करें तो जो रॉ सिल्क फाइबर है वो कंपोज करता है दो फिलामेंट्स का इलिप्टिकल शेप की अंडर द माइक्रोस्कोप। ये जो दो फाइन लस्चरस फिलामेंट्स हैं ये क्लियरली दिखेंगे आपको ट्रांसपेरेंट रोड्स के रूप में ट्रायंगुलर शेप्स के साथ। एंड वाइल्ड सिल्क या तुस्सा जो होता है फाइबर उसकी डिफरेंट अपीयरेंस होएगी as compare to the cultivated silk. ये फ्लैटेंड होगा, कोआर्स होगा, थिक होगा, ब्रॉडर होगा फाइबर, फाइन वेवी लाइंस होंगी ऑल अक्रॉस। इसका जो सरफेस है whereas its surface whereas इसके सरफेस पे वेयर एज जो कल्टिवेटेड सिल्क है एंड नैरोअर फाइबर है उसमें मार्क्स नहीं होंगे। मैनमेड फाइबर की बात करें तो फाइबर डिफ़िकल्ट होते हैं, जो मैनमेड फाइबर्स होते हैं उनको आइडेंटिफाई करना थ्रू माइक्रोस्कोप, क्योंकि उनका ज़्यादातर सिमिलर अपीयरेंस ही होता है। हाउएवर उनका सर्टेन डिस्टिंग्विशल करेक्टरिस्टिक्स होते हैं under a microscope are mentioned below. Like rayon, इसका यूनिफॉर्म डायमीटर होगा ग्लास लाइक शाइन के साथ में। अगर ये डिलस्टर्ड है तो रेयॉन फाइबर जो है वो मार्क्स शो करेगा, मार्क्स को शो करेगा, similar to paper when viewed cross sectionally. जब हम देखेंगे जो विस्कॉस फाइबर है रेयॉन का वो इरेगुलर लगेगा जब हम उसे क्रॉस सेक्शनली देखेंगे। ये एसीटेट की बात करें तो ये लेसर इरेगुलर लगता है as compare to the viscose rayon जब हम इसको क्रॉस सेक्शनली देखते हैं। एंड इसकी जो इंडेंटेशंस हैं वो लगती हैं लाइक ओकेजनल मार्क्स हो गए जब आप उसको लॉन्गिट्यूडनली देखोगे। नायलॉन की बात करें तो देयर आर मैनी वेरिएंट्स, बहुत अलग अलग तरीके के होते हैं nylon fibres. So however generally appear करता है ये fine, round, smooth and translucent. Sometimes ये बहुत ज़्यादा शाइनी भी अपीयर होता है। तो it if it looks dull, अगर आपको ये डल लग रहा है तो ये it will be clotted under the microscope, तो it will also be clotted, तो वो क्लोटेड होगा अंडर माइक्रोस्कोप। अरामिड की बात करें तो अगर हम इसको लॉन्गिट्यूडनली देखते हैं तो अरामिड फाइबर जो है वो स्मूथ लगेगा, स्ट्रेट लगेगा। अगर आप उसको क्रॉस सेक्शनली देखोगे तो ये राउंड लगेगा एंड पीनट शेप का लगेगा। पॉलिएस्टर की बात करें तो जनरली पॉलिएस्टर फाइबर जो है वो स्मूथ स्ट्रेट होता है, ये राउंड लगता है क्रॉस सेक्शनली। एंड हाउएवर बहुत सारे फिनिशिंग प्रोसेसेस के साथ ये अपीयरेंस जो है इसकी चेंज होने लगती है in the context of texture के हिसाब से एंड लस्टर के हिसाब से। स्पैंडेक्स की बात करें तो जो स्पैंडेक्स फाइबर है उसकी आउटस्टैंडिंग करेक्टरिस्टिक होती है वो अपीयर होता है लाइक ग्रुप ऑफ फाइबर्स जो कि एक दूसरे के द्वारा एक दूसरे से फ्यूज्ड हैं। हाउएवर डिफरेंट वेरिएंट्स होते हैं स्पेंडेक्स के भी जो अलग अलग करेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं। लाइक्रा फाइबर जो है वो फ्यूज मल्टीफिलामेंट्स जैसा लगता है क्रॉस सेक्शनली। इंडिविजुअल फाइबर्स जो हैं वो डॉटेड एंड इन शेप लगते हैं like that of dog bone के आ, मतलब बोन की शेप के लगते हैं। अगर आप उसको लॉन्गिट्यूडनली देखोगे तो वो स्ट्रेट लगते हैं। तो जो पॉलीप्रोपाइलीन है उसके बारे में बात करते हैं। जब हम इसे क्रॉस सेक्शनली देखते हैं तो जो पॉलीप्रोपाइलीन फाइबर है वो थोड़ा राउंड लगता है, बट ये स्ट्रेट लगता है, स्मूथ लगता है जब हम इसे लॉन्गिट्यूडनली देखते हैं। तो ग्लास की बात करें तो जो ग्लास फाइबर है वो smooth, round, translucent, shiny and flexible लगता है। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलिएगा।